गुड इवनिंग गाइस, स्वागत है आपका 30 days free English speaking course के डे 16 में। और आज के इस वीडियो में हम कुछ ऐसे कंफ्यूजिंग वर्ड्स को देखने वाले हैं जिसकी english बनाना इम्पॉसिबल होती है हमारे लिए। हम ये जानते हैं कि भागना को english में क्या कहते हैं, लेकिन भगाना को english में क्या बोले। चलिए हम ये तो जान लेते हैं कि चलना को english में क्या बोला जाता है, लेकिन चलाना को english में क्या बोले, सोना का पता है, सुलाना को क्या बोले। तो ऐसे बहुत सारे वर्ड्स आज के इस वीडियो में आपको मिलने वाले हैं। ये सब तो आप जानते हो इनकी english क्या होती है, बट जब आती है इनकी english बनाने की तब आप बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हो, क्योंकि आपको पता ही नहीं होता इनके लिए कौन से वर्ड का यूज़ करें, और आपको नहीं पता होता है तो आप गलत वर्ड यूज़ कर देते हो जिससे आपके सेंटेंसेज रॉन्ग हो जाते हैं। अगर आप इस वीडियो को एंड तक पूरा देखते हो तो आपको ये सारे वर्ड्स अभी के अभी याद हो जाएंगे और इनका यूज़ भी आप अपनी डेली लाइफ में करने लगोगे, और साथ में मेरे साथ आपको प्रैक्टिस करते हुए चलना है। तो चलिए हम इन सारे वर्ड्स को डिटेल में समझते हैं। सबसे पहले है देखना। देखना को हम, हमें पता है देखना को english में क्या कहा जाता है। देखना को कहा जाता है सी, या फिर लुक, या फिर वॉच, सब कहा जाता है, तो वो सब अलग बात है, लेकिन हम यहाँ पर देख रहे हैं देखना को हम बोलेंगे सी। लेकिन दिखाना को क्या बोले? देखिए तीन ऐसा वर्ड होता है देखने के लिए जो बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूज करते हैं। जैसे देखना को सी बोल दिए और दिखाने को बोला जाता है शो, दिखाने को बोला जाता है शो। और एक होता है दिखाई देना, है ना, दिखाई देना मतलब आप कुछ देखना नहीं चाहते हो लेकिन वो आपको दिखाई दे देता है, तो वहां पे आप यूज करोगे विजिबल टू, विजिबल टू। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, देखना के लिए सी, दिखाना के लिए शो, दिखाई देना के लिए विजिबल टू। जैसे मैं आपको देख रही हूँ, आप चिंता मत करो, मैं आपको देख रही हूँ, तो इस सेंटेंसेस को english में हम बोलेंगे I am seeing. Verb का फोर्थ फॉर्म लगाएंगे, कॉन्टिन्यूअस है तो बोलेंगे I am seeing you, मैं आपको देख रही हूँ, I am seeing you. अब है दिखाना, मैं तुम्हें अपना फोन दिखा रही हूँ। देखना यानी कि अपनी मर्जी से आप देख रहे हो, लेकिन दिखाना यानी कि कोई दूसरा व्यक्ति आपको कुछ दिखा रहा है, यानी कि शो कर रहा है। मैं तुम्हें अपना नया फोन दिखा रही हूँ, तो ये सेंटेंसेस को हम बोलेंगे I am showing, I am showing you, I am showing you my new phone, my new phone. तो समझ में आया देखना और दिखाना में क्या फर्क है। I am showing you my new phone, मैं तुम्हें अपना नया फोन दिखा रही हूँ। तो ये तीन में आप कभी कंफ्यूज मत होना, हर जगह सी का यूज नहीं होता है। देखना सी, दिखाना शो, दिखाई देना विजिबल टू। जैसे मैं तुम्हारा नया फोन देख रही हूँ, अब सी का यूज करना है या शो का यूज करना है ये आप बनाना और इसका आंसर कमेंट में ज़रूर देना, मैं भी तो देखूँ कि आपको कितना समझ में आया है। चलिए नेक्स्ट वाले वर्ड्स को देखते हैं। अब है भागना, भगाना। भागना यानी कि आप अपनी मर्जी से भाग रहे हो, और भगाना यानी कि कोई आपको भगा दिया, जैसे चोर चोरी कर रहा है, अब चोर मेरा फ्रेंड है इसीलिए मैंने उसे भगा दिया कि उसे कोई पुलिस पकड़ ना ले, ठीक है। तो भागना को हम बोलेंगे, आप सब जानते हो, भागना को बोलेंगे एस्केप, एस्केप बोलते हैं भागना को, जैसे चोर पुलिस से बचकर भाग गया, तो ये सेंटेंसेस को हम बोलेंगे the thief. The thief verb का सेकंड फॉर्म लगाएंगे क्योंकि पास्ट सिंपल का सेंटेंस है, एस्केप्ड हो जाएगा। The thief escaped from the police, from the police, चोर पुलिस से बचकर भाग गया। The thief escaped from the police. लेकिन भगाना को english में क्या बोले? तो गाइस भगाना को बोला जाता है शू, शू बोला जाता है। ये भी verb है। देखिए सेंटेंस हमारा रहेगा मैं चो, मैंने चोर को भगाया, पास्ट सिंपल का सेंटेंस, इसमें सेकेंड फॉर्म लगेगा, सेकेंड फॉर्म हो जाएगा ये हमारा shooed, shooed the thief, I shooed the thief, मैंने चोर को भगाया, आई शूड द थीफ। तो भागना एस्केप, भगाना शू। मुझे वह मुझसे बचकर भाग गया, यहाँ पे कौन सा वर्ड लगेगा? एस्केप का यूज करेंगे ना, शू का यूज करेंगे, ये आप समझना और इसका आंसर कमेंट में देना। अब है चलना चलाना। चलना का हमें पता है, चलना को हम बोलते हैं वॉक, है ना, चलना या टहलना एक ही बात हो गया, ठीक है। चलना या टहलना को बोला जाता है वॉक। चलाना को क्या बोले? चलिए पहले चलना का सेंटेंस बनाते हैं, वह चलकर स्कूल गया, तो हम बोलेंगे ही वॉक्स, थर्ड पर्सन सिंगुलर है, verb का फिफ्थ फॉर्म लगाएंगे, he walks to school, he walks to school. लेकिन अगर मैं बोलूँ चलाना, चलाना को english में क्या बोले? चलाना को ड्राइव बोलेंगे, गाड़ी चलाना हम बोलते हैं ना चलाना, तो ड्राइव बोलेंगे। मुझे गाड़ी चलाना सीखना है, मतलब मैं सीखना चाहती हूँ, मेरी इच्छा है, तो हम बोलेंगे I want to learn, I want to learn to drive, I want to learn to drive, मुझे गाड़ी चलाना सीखना है। नेक्स्ट है उसे गाड़ी चलाना नहीं आता है, इस सेंटेंसेस को आप फ्रेम कीजिएगा। चलना को बोलेंगे वॉक और चलाना को बोलेंगे ड्राइव। चलिए आगे देखें। अब है सोना और सुलाना। सोना का तो हमें पता है, सोना को हम बोलेंगे स्लीप, लेकिन सुलाना को क्या बोले? सेंटेंस है मु-, अब मुझे सोना चाहिए, अब मुझे सोना चाहिए, मुझे अब सोने की ज़रूरत है, तो हम बोलेंगे I need to sleep, I need to sleep, now I need to sleep, अब मुझे सोना चाहिए, यानी कि अब मुझे सोने की ज़रूरत है। बट सुलाना को क्या बोले? बहुत ही इजी है, ये मैंने आपको पहले करवाया है। हम बोलेंगे पुट टू स्लीप। अब बोलोगे मैम यहाँ डॉट डॉट आपने क्यों किया? क्योंकि यहाँ पे आप जिसे सुला रहे हो ना उसका जिक्र किया जाएगा। जैसे माँ अपने बच्चे को सुला रही है, तो माँ अपने बच्चे को सुला रही है तो बोलेंगे मदर इज पुटिंग, verb का फोर्थ फॉर्म, क्योंकि I N G with verb का यूज करना है ना, तो पुटिंग। उसके बाद यहाँ पर किसे माँ सुला रही है? अपने बच्चे को, यानी कि हर चाइल्ड, अपने बच्चे को, यानी कि हर, हर चाइल्ड टू स्लीप, यानी कि सोना को बोलेंगे स्लीप, सुलाना को बोलेंगे put to sleep. Mother is putting her child to sleep.
सीता सो रही है, यहाँ पर कौन से वर्ड का यूज होगा, स्लीप का या पुट टू स्लीप का, ये आप पहचानिए और इसका आंसर कमेंट में दीजिए। चलिए आगे देखें। अब है लड़ना, लड़ाना। लड़ना का हमें पता है, लड़ना को english में बोला जाता है फाइट, राइट। लड़ना को क्या बोला जाता है, फाइट। अब कौन बता सकता है लड़ाना को english में क्या बोला जाता है? लड़ाना को english में क्या बोला जाता है, कौन बता सकता है, जल्दी से बताइए। तो लड़ाना को english में क्या बोलेंगे? तो गाइस लड़ाना को बोलेंगे मेक फाइट, मेक फाइट बोलेंगे। लड़ना को फाइट, लड़ाना को बोलेंगे मेक फाइट। जैसे मैंने कल उसे लड़, आ, मैंने कल उससे लड़ाई की, मतलब खुद से लड़ाई की, तो यहाँ पे हम बोलेंगे आई फॉट। फाइट, फाइट का सेकेंड फॉर्म फॉट हो जाता है। I fought him yesterday, I fought him yesterday, मैंने कल उससे लड़ाई की। पास्ट सिंपल का सेंटेंस है। लड़ाना को बोलेंगे मेक फाइट। जैसे मैंने दो लड़कों को लड़ाया, मैं नहीं लड़ रही हूँ, मैंने दो लड़कों को लड़ाया, तो ये हम बोलेंगे आई, ये भी पास्ट सिंपल का सेंटेंस है, मेक को चेंज करके मेड बना देंगे। आपने causative verb नहीं सीखा है तो causative verb जरूर सीखिएगा, तब आपको ये समझ में डिटेल में आ जाएगा, ठीक है। I made two boys fight, I made two boys fight, मैंने दो लड़कों को लड़ाया। तो लड़ना यानी कि फाइट, लड़ाना यानी कि मेक फाइट। मैंने दो लड़कों को लड़ते हुए देखा, यहाँ पर क्या यूज करें, फाइट या मेक फाइट, ये आप पहचानो और इसका आंसर कमेंट में दो। चलिए आगे देखें गाइस, इन सब की पीडीएफ आपको मेरी टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। अगर अभी तक आपने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन पे दिए गए लिंक पे क्लिक करके आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। अगर ज्वाइन करने में कोई दिक्कत आती है तो आप टेलीग्राम पे सर्च करना pre English classes, pre English classes, आपको हमारी टेलीग्राम चैनल मिल जाएगी। वहाँ पे जाना है, आपको फॉलो कर लेना है। जो भी थर्टी डेज हमारे english speaking का कोर्स चल रहा है उनमें डे वाइज मैंने सभी की पीडीएफ अपलोड कर रखी हूँ। अब है काटना। काटना का हमें पता है, कटवाना को english में क्या बोले। चलिए काटना को english में क्या बोलते हैं, काटना को बोलते हैं कट, राइट। काटना को बोलेंगे कट और कटवाना को क्या बोलेंगे, आप सभी को पता है, पता है ना, जल्दी से कमेंट बताइए तो कटवाना को english में क्या बोलते हैं। तब तक मैं इस सेंटेंस को फ्रेम करती हूँ। राम पेड़ काट रहा है, इस सेंटेंसेस को हम बोलेंगे Ram is cutting, Ram is cutting trees, Ram is cutting trees, Ram is पेड़, राम पेड़ काट रहा है। अच्छा, कटवाना को अब english में क्या बोले, जल्दी से बताइए तो कटवाना को english में क्या बोला जाता है, आप सभी को पता होगा, मैंने बताया है। कटवाना को english में क्या बोलेंगे, कटवाना को english में बोलेंगे get cut. Get cut causative verb. जैसे मैं अपना बाल कटवा रही हूँ, किसी को मैंने दिया, उसे राजी करवाया कटवाने के लिए, मैं अपना बाल कटवा रही हूँ, तो यहाँ किससे कटवा रही हूँ उसका जिक्र किए क्या? नहीं किए, यानी कि गेट का यूज़ करेंगे। अगर यहाँ पर जिक्र कर देते तो वहाँ मेक का भी यूज़ हो सकता था, ठीक है। तो मैं अपना बाल कटवा रही हूँ, इस सेंटेंसेस को बोलेंगे I am getting, I am getting my hair cut, I am getting my hair cut. इसे बनाने का स्ट्रक्चर क्या होता है? सबसे पहले सब्जेक्ट लगाते हैं, हेल्पिंग verb आपके सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग लगेंगे, उसके बाद आपको गेट का यूज़ करना होता है, देन ऑब्जेक्ट, उसके बाद आपको verb का थर्ड फॉर्म, जो कि कट हमारा verb का थर्ड फॉर्म होता है, ठीक है। आप causative verb वाली वीडियो को विजिट करोगे तो वहाँ आपको समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट है, वह अपने दांतों से रस्सी काट रही है। और एक चीज़ मैं आपको बता देती हूँ, देखिए यहाँ पर जो आपने कटवाना तो ठीक है, ये तो हम समझ गए, इसे हम गेट कट का यूज़ करेंगे, लेकिन काटना जो है ना, इसे और एक वर्ड का यूज़ कर सकते हैं। कट का तो यूज़ कर सकते हैं और बाइट का भी यूज़ कर सकते हैं। फ़र्क क्या है कट और बाइट में? फ़र्क क्या है? जब आप किसी टूल से कोई चीज़ काट रहे हो, किसी टूल से, ठीक है, जैसे कि ये कुल्हाड़ी से काट रहा है, राइट, या फिर हम चाकू से एप्पल काटते हैं, तो वहाँ कट का यूज़ करेंगे। लेकिन अगर आप अपने दांतों से कुछ काट रहे हो, अपने दांतों का इस्तेमाल कर रहे हो कुछ काटने में, बहुत कोई किसी का हाथ काट देता है, अपना नाखून काटने लगता है, या फिर हम कभी-कभी रस्सी नहीं टाइट रहती है तो हम उसे अपने दांतों से काटते हैं, तो जहां आप दांतों से काटते हो वहां पे आप बाइट का यूज़ करना, ठीक है। सेंटेंसेस आपके वैसे ही बनेंगे, बस कट के जगह आपको बाइट का यूज़ कर देना है, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखिएगा, कट और बाइट का कहाँ यूज़ करना है, दोनों का हिंदी मीनिंग होता है काटना। अब है हमारा दौड़ना, दौड़ने देना। दौड़ना को english में क्या बोलेंगे? सबको पता है, दौड़ना को english में बोला जाता है रन। दौड़ना को बोला जाता है रन। अब आप बताइए दौड़ने देना को english में क्या बोलेंगे? आप सबको पता है, आप थोड़ा सा सोचिए दौड़ने देना को english में क्या बोला जाता है। चलिए सेंटेंसेस को फ्रेम करते हैं। रोहन सुबह से दौड़ रहा है। रोहन सुबह से किसी समय से कोई कार्य करता है, यानी कि प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस। बोलेंगे रोहन हैज बीन रनिंग। देखिए जब भी से रहा है ऐसे वाले सेंटेंसेस आते हैं ना, यानी कि वो कोई समय से कोई काम चल रहा है, परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस होते हैं। तो Ram has been running since morning, since morning सुबह से। अब दौड़ने देना आपने बना लिया, दौड़ने देना को english में क्या बोलेंगे? बहुत आसान है, दौड़ने देना को english में बोलेंगे लेट रन। लेट रन, देना, कोई काम करने देना, यानी कि लेट का यूज होता है, है होता है ना।
जैसे मैं रोहन को दौड़, मैंने रोहन को दौड़ने दिया, मैंने रोहन को दौड़ने दिया यानी कि अलाउ किया मैंने दौड़ने देने का, मैं, मैंने अनुमति दिया कि रोहन तुम दौड़ो, तो मैंने रोहन को दौड़ने दिया, इस सेंटेंसेस को बोलेंगे I let Rohan, I let Rohan run, I let Rohan run, मैंने रोहन को दौड़ने दिया। पापा मुझे दौड़ने देते हैं, यहाँ पे आप दौड़ने का यूज़ करोगे या दौड़ने देने का यूज़ करोगे, ये आप पहचानो और इसका आंसर कमेंट में ज़रूर देना। तो गाइज आज के लिए बस इतना ही वर्ड। अब कमेंट में आपको ये बताना है कि आपको ऐसे और भी बहुत सारे वर्ड्स होते हैं जिनमें आपको कन्फ्यूज़न होती है, तो आप मुझे कमेंट में बोल सकते हैं, मैं उसी वर्ड पे डिटेल वीडियो लेकर आऊँगी। बट आपको बताना है कि आपको कौन से वर्ड में कन्फ्यूज़न होती है। आपको ये छोटी सी वीडियो कैसे लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा, अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है वो सबके लिए इंपॉर्टेंट है। गाइज इसी तरह से मैंने और भी बहुत सारे वर्ड्स पे वीडियो बना रखी हूँ, तो लेफ्ट साइड क्लिक करके ऐसे ही वर्ड्स वाली वीडियो का विजिट कर सकते हो और राइट साइड क्लिक करके आप हमारी प्लेलिस्ट में जाकर जिस भी ग्रामर टॉपिक पे आपको कंफ्यूजन है या फिर आप 75 डेज वाले english speaking course को ज्वाइन करना चाहते हो या फिर जो मैंने रिसेंट में 30 डेज english speaking का कोर्स स्टार्ट की हूँ उसे ज्वाइन करना चाहते हो, तो आप डे वाइज सभी वीडियोज़ को प्रॉपरली वॉच कर सकते हो। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और मेरे पढ़ाने का तरीका आपको पसंद आया तो सब्सक्राइब कर आने वाले बेल आइकन को प्रेस करें, देन ऑल नोटिफिकेशन जरूर क्लिक करें ताकि सारी अपडेट आपको मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ, तब तक के लिए कीप लर्निंग।